गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं शैलेंद्र प्रकाश आप लोगों का डिफेंस एकेडमी देहरादून में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज आप लोगों के लिए एक छोटे से टॉपिक से स्टार्ट करता हूं, एक छोटा से शॉर्टकट से स्टार्ट करता हूं जो आपकी chemistry से रिलेटेड है। एनडीए की एग्जाम की बात करूं या एक्सवाई ग्रुप की बात करूं, दोनों में आप लोगों का अलग-अलग तरीके से पूछता है क्वेश्चन को। तो देखिएगा स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक हमारा है, जनरल यहाँ से हम लेकर भी चलते हैं, एक बेसिक से टॉपिक से स्टार्ट करते हैं। तो जो टॉपिक स्टूडेंट हमारा है वो है आपकी reactivity series of metals. देखिएगा ध्यान से, एक मिनट में आप लोगों को ये कैसे याद हो जाएगी। reactivity, देखिएगा यहाँ से, reactivity series of metals, और एग्जाम में आपको पूछता भी reactivity series of metals. ठीक है, हिंदी में अगर मैं कहूँ, अगर कोई हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हूँ, ठीक है, और वो सोच रहे हो कि सर इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, तो reactivity कहने का मतलब है स्टूडेंट आप लोगों का क्रियाशीलता आपकी। तो यहां से अगर मैं लिखूं भी तो ये क्या बनकर आता है, ये होता है स्टूडेंट हमारा धातुओं की, ठीक है, अगर मैं बात भी करूं धातुओं की क्रियाशीलता श्रेणी या धातुओं की क्रियाशील श्रेणी आप कह सकते हैं। ठीक है, तो this is धातुओं की क्रियाशील श्रेणी। तो यहां से क्वेश्चन स्टूडेंट आप लोगों का एनडीए का एग्जाम हो या एक्स वाई ग्रुप, किसी भी एग्जामिनेशन की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर आप लोगों को chemistry से इस पोर्शन से एक क्वेश्चन आपको पूछता है। ठीक है, मैं इसी तरह के छोटे-छोटे शॉर्टकट आप लोगों को हर टॉपिक के लगभग देते रहूंगा ताकि आपको chemistry जिसे हम कहते हैं कि लाइफ की chemistry भी अच्छी बने हमारी, और सब्जेक्टिव भी बात करता हूं, अगर मैं अपने स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू की भी बात करता हूं तो वो भी हमारी इतनी अच्छी बन जाए कि जैसे कई स्टूडेंट कहते हैं कि सर chemistry बहुत टिपिकल होता है, समझ नहीं आता है, तो ऐसे ऐसे शॉर्टकट आपके बीच में रखूंगा स्टूडेंट कि आपको सबसे सिंपल सब्जेक्ट अपनी लाइफ का chemistry ही लगेगा। ठीक है, तो क्रियाशील श्रेणी के लिए आप लोगों को, या अगर मैं reactivity series की बात कर रहा हूं तो आपको सिंपल सी बात याद कैसे रखनी है, अब ये देखेगा, आपको कुछ नाम इस तरह से याद रखना है, कुछ एक फॉर्मूला इस तरीके से याद रखना है कि मुझसे किसी ने क्या कहा कि काशीनाथ का, ठीक है, यहां से मैंने क्या कहा आपको कि काशीनाथ का माली है। ठीक है, यहां से क्या कहा कि काशीनाथ का एक माली है, मुझे किसी ने बताया कि जो क्या करता है स्टूडेंट हमारे, आलू बहुत फीके पकाता है। तो काशीनाथ का माली और आलू कैसे पकाता है स्टूडेंट आपका, बहुत फीके, या आप कह सकते हैं कि आलू जरा फीके पकाता है। ठीक है, तो सबसे पहले मुझसे किसी ने कहा कि काशीनाथ का एक माली है, है माली, और आलू जरा कैसे पकाता है, फीके पकाता है। ठीक है, अब आप कहेंगे कि सर आप reactivity series पढ़ा रहे हैं या हमें बायोलॉजी में खाना बनाना सिखा रहे हैं, तो अभी देखिएगा इंटरेस्टिंग है, आपको देखते ही मजा आएगा आपका। ठीक है, और फिर जैसे ही ऐसे कहा, अब ये बात मुझे अचानक से कही गई, ये बात मुझे रैंडमली कहा किसी ने कि काशीनाथ का माली है और वो आलू कैसे पकाता है, फीके पकाता है। अब जो बात आपके दिमाग में आ रही है सेम बात मेरे दिमाग में भी आई, ठीक है, कि माली है वो खाना पकाता है तो हमारा उससे क्या रिलेशन है। अब बात आती कि हमारा उससे क्या रिलेशन है, तो मैंने सामने से क्या पूछा कि कौन है जो इस बात को कह रहा है, ठीक है। मैंने क्या कहा आपको, ठीक है, उसे जिसने कहा कि कौन है भाई आगे आओ, ठीक है। तो यहां से क्या कहा मैंने, कौन है जरा आगे आओ, ठीक है, किसने ये बात कही है वो आगे आओ जरा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। और मैंने यहां से क्या कहा स्टूडेंट, आपको ध्यान से देखना इस बात को कि काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, और फिर मैंने क्या कहा कि कौन है आगे आओ। अब देखो कि ये फॉर्मूला जो मैंने आपको लिखा है इसका मतलब क्या था, ठीक है। काशी का मतलब है स्टूडेंट मेरा के से, नाथ का मतलब है मेरा एन ए से, का का मतलब है मेरा सी ए से, ठीक है, माली का मतलब है स्टूडेंट मेरा एम जी से, ठीक है, आलू से मतलब है स्टूडेंट मेरा ए एल से, जरा से मतलब है मेरा जेड एन से, पीके से मतलब है स्टूडेंट फी एफ ई से, ठीक है, पकाता से मतलब है स्टूडेंट मेरा पी बी से। यहां से अगर मैं लेकर चलूं तो पी बी से आपका, फिर ऐसे ही है आया आप लोगों का तो मैंने एच लिखा। कौन कहा, ठीक है, कि कौन है आगे आओ जरा, तो कौन कहा स्टूडेंट, तो ये आ गया मेरा सी यू। है आया कि कौन है, तो ये मैंने कहा एच जी, फिर आगे कहा तो आगे ए जी लिखा मैंने, और आओ लिखा तो मैंने कहा आपको ए यू। पूरी रिएक्टिव सीरीज आपकी एक झटके में याद हो गई, ठीक है। क्या कहा कि सर ने क्या समझाया था कि काशीनाथ का एक माली है जो आलू जरा फीके पकाता है, और जैसे ये बात किसी ने कही सामने से क्या जवाब आया कि कौन है आगे आओ जरा। अब अगर आपको ये भी पता नहीं है कि इनका मतलब क्या होता है तो वो भी मैं आपको बता देता हूं। के का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, भाई मेरा के किसके सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है, ये होता है स्टूडेंट हमारा पोटेशियम का, ठीक है। ये किसे रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट, पोटेशियम को। Na क्या रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट मेरा, Na रिप्रेजेंट करता है हमें सोडियम को, ठीक है। फिर Ca की बात करता हूं तो Ca रिप्रेजेंट करता है हमें क्या, Ca सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है कैल्शियम का, ठीक है। Mg रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट आप लोगों का मैग्नीशियम, ठीक है। ये क्या होता है आपका, दिस इज मैग्नीशियम, ठीक है। तो यहां से क्या कहा कि ये क्या है स्टूडेंट हमारा मैग्नीशियम हो गया। फिर इसी तरह से अगर मैं बात करता हूं Al की, तो Al क्या होता है स्टूडेंट हमारा, एल्यूमिनियम होता है, ठीक है। Al हो गया हमारा एल्यूमिनियम। Zn हम लोग जानते हैं कि क्या होता है स्टूडेंट हमारा, जिंक होता है। Fe हम लोग जानते हैं क्या होता है हमारा, आयरन होता है। Pb हम लोग जानते हैं क्या होता है स्टूडेंट हमारा, लेड होता है। H हम लोग जानते हैं क्या होता है हमारा, हाइड्रोजन होता है, ठीक है। H क्या होता है स्टूडेंट आपका, हाइड्रोजन होता है, ठीक है। H क्या हो गया आपका, हाइड्रोजन। फिर Cu आप लोग अच्छे से जानते हैं कि एक मेटल होता है जो क्या होता है आपका, कॉपर होता है।
एच जी की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो एच जी क्या होता है स्टूडेंट, इससे क्वेश्चन भी पूछता है और कैसे क्वेश्चन पूछता है वो मैं बताऊंगा अभी आपको। मरकरी होता है, ठीक है। फिर बात आती है ए जी और ए यू की, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे हैं स्टूडेंट जैसे एच जी है, जैसे हमने सी यू देखा तो डायरेक्टली कॉपर याद होता है। एच जी क्या होता है स्टूडेंट आपका मरकरी होता है। ए जी की अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका सिल्वर होता है, ठीक है। और ऑर्गन की अगर मैं बात करता हूं तो ये या यहां से सिल्वर, या एयू की अगर मैं बात करता हूं तो ये हो गया हमारा गोल्ड यहां से, ठीक है। तो ये जो सीरीज आपको दिख रही है स्टूडेंट, ये जो फॉर्मूला आपके सामने पर था, इसे ध्यान से देखिएगा। आप जैसे जैसे ऊपर से नीचे को आएंगे, इस सीक्वेंस में जैसे जैसे आप नीचे ऊपर से नीचे को बढ़ेंगे, इस तरह से जैसे ही आप आएंगे तो आपको सबसे अच्छी और इंटरेस्टिंग बात जो सुनकर लगेगी वो क्या है स्टूडेंट आपका, कि जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आ रहे हैं, भाई काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है और कौन है आगे आओ, ठीक है। तो अगर मैं सबसे पहले पोटेशियम की बात करूं, आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है द मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट, कि सबसे ज्यादा reactive element, the most reactive element, ठीक है, कि सबसे ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट कौन होता है, ठीक है। तो क्या कहा स्टूडेंट आपका, आपका आंसर निकल के आएगा कि सर सबसे ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट जो होता है वो कौन होता है, हमारा पोटेशियम होता है, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरा तैयार हो गया कि सबसे ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट कौन होता है, ठीक है। इतना ऐसे ही आपको क्वेश्चन पूछ देगा स्टूडेंट आपका कि द लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट, तो ये देखिएगा स्टूडेंट, अगर मैं यहां से बात करता हूं तो ये आ गया हमारा द लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट, सबसे कम क्रियाशील धातु, तो द लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट, सबसे कम रिएक्टिव या यहां से क्रियाशील धातु की अगर मैं बात करता हूं कि लीस्ट रिएक्टिव मेटल, तो लीस्ट रिएक्टिव मेटल जो होता है स्टूडेंट आपका सबसे कम क्रियाशील जो धातु होती है वो कौन सी होती है स्टूडेंट हमारी, गोल्ड होती है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन किसी भी प्रकार का हो, आपसे सबसे ज्यादा या हाईली या मोस्ट रिएक्टिव कह रहा है तो आपका आंसर पोटेशियम होगा। अगर आपसे लीस्ट रिएक्टिव कह रहा है तो आपका आंसर गोल्ड होगा। और सबसे बड़ी बात स्टूडेंट आपकी कि ये जो हमने फॉर्मूला लिखा है this is decreasing order of, ठीक है, ध्यान से देखिएगा कि ये आप लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है, this is decreasing order of, ठीक है, कि ये डिक्रीजिंग कहा तो सबसे ज्यादा ऊपर है, सबसे ज्यादा सबसे कम नीचे, इसका मतलब जैसे जैसे ऊपर से नीचे आ रहे हैं ये घटते जा रहा है, ठीक है। तो decreasing order of reactivity of metals, ठीक है, decreasing order of reactivity of metals, reactivity of metals.
ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट, जहां से अक्सर आपको क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछता भी है। ठीक है, तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है स्टूडेंट आपका, जैसे जैसे आप नीचे आ रहे हैं। तो सिंपल सी बात याद रखनी है कि काशीनाथ का माली, ठीक है, आलू जरा फीके पकाता है, और जैसे ये बात आएगी सामने वाला क्या कहता है, कौन है आगे आओ, ठीक है, कि जो इस बात को कह रहा है वो क्या करो, आगे आ जाओ। तो ये एक छोटा सा शॉर्टकट था स्टूडेंट। तो आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें। डिफेंस एकेडमी देहरादून आपके लिए इसी प्रकार से डिफरेंट, ये फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए ये वीडियोस हैं, ये फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए ये एग्जामिनेशन के लिए छोटे-छोटे शॉर्टकट हैं जो आपको एग्जाम में सिर्फ एग्जामिनेशन क्लियर करने के लिए नहीं, क्योंकि आप एक ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो हमारे राष्ट्र का एक, हमारे देश का एक, हमारे नेशन का एक मजबूत हिस्सा भी है और जिसका मजबूत होना बहुत जरूरी भी है। ठीक है, तो इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अपने ऑनलाइन तैयारी के लिए इसी तरीके से आप डिफेंस एकेडमी देहरादून से जुड़ें और ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर करें। तो आज के इस सेशन के साथ ही थैंक यू सो मच।